Hello friends, good morning. Welcome back to channel. This is Subrat. I am working as a associate in State Bank of India. कैसे सब लोग? आए सब अच्छे होंगे, अच्छे पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, आज इस वीडियो में हम हम लोग बहुत सारे कुछ डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि आपका आईपीएस क्लर्क और पीओ का Result के बारे में, आपका आईपीएस क्लर्क और पीओ का Vacancy जो इंक्रीज हो रहा है, कितना Vacancy हो सकता है, pnb ने कितना Vacancy सेट किया, सब कुछ आज, और आपका जो कटऑफ में क्या असर पड़ने वाला है, सब कुछ इसमें डिस्कस करने वाले हैं। देखो पहले डिस्कस करते हैं भाई जो आईपीएस क्लर्क और पीओ का जो pnb का Vacancy है, आ, कुछ न्यूज आ रहा है कि pnb का जो लास्ट Vacancy था उसमें से वो इंक्रीज किया है, मतलब पीओ का 850 के आसपास किया है, और क्लर्क का जो था Vacancy उसमें से 2600 प्लस ऐसा कुछ किया है, Vacancy इंक्रीज किया है। अगर ये Vacancy इंक्रीज होता है ना तो आपका जो Result है, प्री का Result, उसमें तो डायरेक्ट असर पड़ने वाला है, क्योंकि ये बहुत बड़ी Vacancy है, ठीक है। और आईपीएस हमेशा मैं बोलता हूँ भाई, जैसे मैं पहले वीडियो डाला था उसमें बोले थे सर हमारा अटेम्प्ट इतना है, वह कम है। देखो कम अटेम्प्ट या ये जो आईपीएस है ना, ये आपका Result निकलने के बाद ही पता चलता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे बैंक पार्टिसिपेट करते हैं, इसलिए वो जो Vacancy है ना वो इंक्रीज हो जाता है अपने आप। सो ये प्री में कुछ होता है, कुछ मेंस का भी इफेक्ट में होता है, क्योंकि मैं प्री के बाद ही Vacancy ऐड होता है। आप ना आईपीएस के अंदर जितने भी एग्जाम आप ना उसमें आपका 100% दो, और आ, मतलब इतना नर्वस मत हो भाई मेरा एग्ज़ाम ख़राब हो गया, मेरा अटेम्प्ट ख़राब है, ये मत सोचो यार, ये कभी भी इसका Result पलट सकता है, ठीक है। सो अगर ये Vacancy ऐड होता है, इसका मतलब आपका आ, जो कटअप है वो आ, थोड़ा सा कम जाएगा ही जाएगा, ठीक है। सो ये गुड न्यूज़ आपके लिए। और दूसरा है IBPS PO clerk का Result. देखो IBPS PO और क्लर्क का Result, अगर IBPS PO का जैसे कि मार्केट में चल रहा है ट्वेंटी सेकेंड जनवरी जान को एग्जाम होगा आपका, अगर होता है सो आ, मेरा मुझे लगता है कि आज ही Result निकल सकता है या फिर एक दो दिन के अंदर आपका Result आ सकता है। सो पॉसिबिलिटीज़ है, आज भी आ सकता है, आ, दो तीन दिन में आपका Result आ जाना चाहिए, क्योंकि 22 तारीख का आपका एग्जाम है। और क्लर्क का बात बताऊं, क्लर्क का अभी तक तो कुछ आ, मतलब एक्सटेंशन हो रहा है, तो अभी तक कुछ न्यूज़ नहीं है। जब भी न्यूज़ मिले मैं मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। सो और एक बात बताऊंगा, जिन लोगों का Rrb po में सिलेक्शन नहीं हुआ है, कुछ मार्क्स से मतलब रह गए हैं, सो दुखी मत होइए भाई, आपके आगे बहुत सारे एग्जाम है, आ, मतलब इस साल तो ज़्यादा ही Vacancy आएगा और ज़्यादा ही एग्जाम होगा, ठीक है। सो आप प्रिपेयर जारी रखिए और अपना हौसला मत टूटिए, ठीक है। बस यही कहना चाहूँगा। जैसा जोश में आप पढ़ रहे थे लास्ट ईयर, इस साल थोड़ा दुगनी जोश बढ़ाइए आपका और तैयारी में लग जाइए, ठीक है। सो यही यही इन्फॉर्मेशन आपको देना था। वीडियो यही पे एड करते हैं। Take care, tata, bye bye.